नमस्कार मैं हूँ दिबांजली मुईत्रा विश्व क्रिकेट में अपनी गेंदबाजी से तहल का मचाने वाले अफगानस्तान के फिरकी गेंदबाज राश्ट खान इन दिनों पूरी दुनिया से मदद मांग रहे और मौजुदा वक्त में अफगानस्तान में जो दौर चल रहा है उससे वो बेहद हैरान परिशान और आहद है इसलिए उन्होंने दुनिया भर के नेताओं से अपील करते हुए अफगानी लोगों को बचाने के लिए मदद मांगी दरसल राशद खान अपने देश में चल रही तालिबान की कुरूरता से काफी आहत नजर आ रहे जिसके बाद उन्होंने दुनिया भर से मदद मांगी राशद ने ट्वीट करते हुए लिखा दुनिया भर के प्रिय नेताओं मेरा देश संकट वे प्रते दिन महिलाओं और बच्चों समेत हजारों लोग मारे जा रहे घरों और संपत्यों को बरबाद किया जा रहा है लोग अपना घर छोड़ कर जाने के लिए मजबूर किये जा रहे इन मुश्किल हालातों में हमें अकेला मत छोड़िए अफगानस्तान और यहां के लोगों को बरबाद होने से बचा ले हम शान्ती चाहते हैं राशत खान के स्वीट के बाद काफी लोग उनके सपोर्ट पे उतरे ट्विटर यूजर अमरेंडर ने लिखा प्रेय मोधी जी प्लीज आप कुछ करिए अफगानस्तान को बचा लीजे सोना नाम के ट्विटर यूजर ने लिखा अफगानस्तान के लिए दुआ कीजे जरूरत मंदों को उचित मदद मिले करीम आदल ने ट्वीट करते वे लिखा पाकिस्तान आतंकवादियों का समर्थन करता और अफगानस्तान में युद्ध चाहता दुनिया को पाकिस्तान पर प्रतिबंद लगाना चाहिए ट्विटर यूजर रवी राणा ने लिखा पता नहीं ऐसे वक्त में यूएन क्या कर रहा है इसके अलावा भी सोशल मीडिया पर लोग राशत खान के सपोर्ट पे उतर चुके और लगातार अफगानस्तान की मदद के लिए दुनिया से गुखार लगा रहे मही तालिबान की कुरूरता देखकर भारतिय दुतावास्ते मंगलवार को संदेश जारी कर अपने नागरिकों को तुरंट अफगानस्तान छोड़ने की सलाह दी भारतिय नागरिकों से कहा गया है कि वे भारत लोटने के लिए ततकाल यात्रा की विवस्था करे अफगानस्तान में मौझूद भारतिय कमपनियों को भी आदेश दिया गया है कि तोरंट भारतिय नागरिकों को देश भेजने की व्यवस्था की जाए इससे पहले 29 जून और 24 जुलाई को भी भारतिय दूतावास्ते अपने नागरिकों को अफगानिस्तान के हालात को लेकर सलाह जारी की थी कि अपने की व्यानिस्तान के अपने की जाए